Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेचुरल गैस और xngusd में बताते हैं कि नेक्स्ट डे कौन से उसमें मूव आ सकते हैं, क्या TARGET रह सकते हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डालेंगी। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि क्या रह सकता है 15 नवंबर 2023 को, यानी कि वेडनेसडे को। यहाँ पर तो पिछली वीडियो में जो मैंने आपको लेवल्स दिए थे उनकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछली वीडियो में यहाँ पर जब मैंने आपके लिए वीडियो बनाई थी तो उसके बाद मैंने आपको कुछ लेवल्स यहाँ पर दिए थे और इसने उन लेवल्स को अचीव कर लिया था और उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट डे यहाँ पर इसने और भी ऊपर उसके बाद गया है ये। और ये जो कुछ लेवल्स पहले से ड्रॉ करे थे पुराने लेवल्स, उन लेवल्स को बिल्कुल वहाँ से टच करके ये वापस नीचे को यहाँ पर आया है और काफ़ी नीचे तक आया है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर जो है सबसे पहले जान लेते हैं कि ये जो गिरावट हमें देखने को मिली है उसका क्या रीज़न है। जो ये हमें यहाँ पर उछाल देखने को मिला था उसका मेन रीज़न ये था कि लॉन्ग टर्म का जो फॉरकास्ट आया है वो कूलर आया है, मीन्स वो ठंडा आया है। और लॉन्ग टर्म फॉरकास्ट में ठंडी अगर ज़्यादा बढ़ती है, जैसे जैसे ठंड बढ़ती जाएगी वैसे वैसे नेचुरल गैस की जो डिमांड है वो भी बढ़ती जाएगी, क्योंकि घरों को गर्म करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की भी ज़रूरत पड़ती है और नेचुरल गैस की भी ज़रूरत पड़ती है, दोनों की ज़रूरत पड़ती है। नेचुरल गैस से ही इलेक्ट्रिसिटी की प्रोडक्शन भी होती है वहाँ पर, तो उसकी वजह से यहाँ पर नेचुरल गैस की प्रोडक्शन, नेचुरल गैस की जो डिमांड है वो बढ़ जाती है और उसकी वजह से यहाँ पर ऊपर की ओर को जाता है ये। लेकिन फ़िलहाल मैंने आपको पिछली वीडियो में भी कहा था कि एक ही चीज़ है जो कि इसे नीचे की ओर को लेके जा सकती है, और वो जो चीज़ है वो ये है कि रिकॉर्ड स्तर पर आउटपुट हो रही है। जो यूनाइटेड स्टेट्स है वहाँ के जो प्लांट्स हैं वहाँ से एक्सपोर्ट जो हो रहा है वो रिकॉर्ड स्तर पर हो रही है। तो बहुत ही ज़्यादा रिकॉर्ड स्तर पर यहाँ पर फ़िलहाल ये है। और जो फ़िलहाल अभी का वेदर है वो माइल्ड है। ये जो वेदर फॉरकास्ट आया है ये तो फ्यूचर का है, वो फ्यूचर में होगा, लेकिन फ़िलहाल जो टेम्परेचर है वो माइल्ड टेम्परेचर है और उस माइल्ड टेम्परेचर की वजह से जो यहाँ पर आउटपुट इतनी ज़्यादा हो रही है, जो यूनाइटेड स्टेट्स से इतनी ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रहा है दूसरी कंट्रीज़ में, तो वो इतना ज़्यादा कंज्यूम फ़िलहाल नहीं हो रहा। और ये जो हमारा डाटा होता है वो एक हफ्ते का डाटा होता है, तो अभी फ़िलहाल ये जो डाटा है वो यही बताएगा कि जो यहाँ पर डिमांड है वो इतनी ज़्यादा नहीं है और सप्लाई बहुत ज़्यादा हो रखी है और उसकी वजह से वो स्टोरेज में और ज़्यादा जाए जा रहा है। तो उसकी वजह से यहाँ पर जो यहाँ पर ये है xngusd और नेचुरल गैस है, ये इनमें गिरावट हमें देखने को मिली है। तो कल भी मैंने आपको कहा था कि यही एक चीज़ इसे गिरा सकती है और उसी ने ही यहाँ पर गिराया है इसे। लेकिन अभी यहाँ पर जो है अब वो फोर्स कितनी देर तक चलती है वो भी देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर नीचे और ऊपर के दोनों तरफ के लेवल्स हैं और मे भी हो सकता है कि यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा मूव कल ना दिखाए, क्योंकि कल कोई ऐसा स्पेसिफिक डाटा नेचुरल गैस के लिए तो नहीं आ रहा है। बाकी इसके अलावा कोई और नया डाटा आ जाए तो वो अलग बात है। तो यहाँ पर हो सकता है कि थोड़ा सा साइडवेज में रहे, बहुत ज़्यादा मूव ना आए इसमें, क्योंकि दोनों की ही तरफ की जो फोर्सेज हैं अब वो एक जैसी लग रही हैं। क्योंकि पिछले दिन डाटा आया था कि यहाँ पर लॉन्ग टर्म फॉरकास्ट जो है उसमें टेम्परेचर गिरा हुआ है और आज ये इस वजह से गिर गया है कि सप्लाई जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर उन दोनों की वजह से जो है थोड़ा सा साइडवेज हो सकता है कि ये रहे, लेकिन लेवल्स के टूटने पर यहाँ पे हमारे जो लेवल नेक्स्ट जो TARGET हैं वो अचीव हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम टारगेट्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक होने दीजिए 3.342 को। ये अगर ब्रेक होता है ऊपर की तरफ ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 3.372 रह सकता है। और इसके ऊपर भी अगर हमें ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग देखने को मिलती है तो फिर हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो लेवल 3.406 का यहाँ पर रह सकता है। और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की अगर क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा यहाँ पर 3.423 का रह सकता है वन आवर के टाइम फ्रेम पर। और डाउन साइड की अगर हम बात करें तो इसके नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए 3.308 के नीचे अगर आती है तो फिर हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो यहाँ पर ये लेवल रह सकता है और ये है 3.286 का। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा यहाँ पर नेक्स्ट TARGET यहाँ पर ये लेवल रह सकता है और ये जो लेवल है वो है 3.261 का। तो ये हमारे ऊपर और नीचे के लेवल्स xngusd में रह सकते हैं। और नेचुरल गैस में जो हमारे नेक्स्ट TARGET यहाँ पे हैं वो क्या रह सकते हैं वो जान लेते हैं। तो यहाँ पर ऊपर की तरफ के लिए यहाँ पर three two six three point seven के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 265.1 रहेगा। इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 266.8 रहेगा। और इसके नीचे भी अगर रेड ऊपर भी अगर इसके ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की वन आवर वाली कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पर three point six, I am sorry two sixty eight point three रह सकता है। जबकि नीचे की तरफ को यहाँ पर इसके नीचे यानी कि 262.6 के नीचे वन आवर के टाइम फ्रेम पर रेड कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए, अगर आती है तो उसके बाद नेक्स्ट TARGET हमारा 260.9 रहेगा। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 259.3 और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 257.5 हमारा रह सकता है। और दोस्तों ये नेचुरल गैस और एक्सचेंज में हमने आपको लेवल्स बताए हैं। अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, नीचे थंब का बटन है दैट्स इट, उसको दबा दो, बस छोटे सी काम है। और उससे हमारा जो मोटिवेशन है वो और भी ज़्यादा इंक्रीज होता है और हम आपके लिए और भी ज़्यादा बढ़िया वीडियोस यहाँ पे और भी ज़्यादा बढ़िया एनालिसिस लेकर के आते हैं। और साथ ही जो ये वीडियोस हैं इनको आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों ये वीडियोज़ आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही हैं, हम सभी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं हैं, तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप ज़रूर सलाह लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, till then have a nice day, good bye and stay safe.